नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। study for civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है।
Hello everyone, welcome you all to study for civil services. आज के इस लेक्चर में हम लोग 24 नवंबर की pib, indian express और हिंदू की जो इम्पोर्टेंट न्यूज है उसका एनालिसिस को कंप्लीट करेंगे। जैसे कि हम लोग अपनी Current Affairs की सीरीज में करते आए हैं, उसी तरीके से इसमें भी आगे बढ़ेंगे। तो देखिए, सबसे पहले जो हमारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं पहले हम उन पे नजर डालते हैं। These are the five important topics. क्या है वो important topics? First one is plate tectonics theory, earthquake. Second one is national suicide prevention strategy, federalism, COP 27, and another one is waste to energy. So इनको हम कंप्लीट करते हैं, वन बाय वन इसको स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली हमारी है प्लेट टेक्टोनिक्स एंड अर्थक्वेक। देखो, अभी रिसेंटली मैंने इसको, इस पूरे को इसमें क्यों इंक्लूड किया है, क्योंकि हुआ क्या है कि रिसेंटली ही जो है अर्थक्वेक के जो इंसिडेंट हैं वो इंडिया में बढ़ने लग गए हैं। ठीक है, not only in India, outside the India also. जैसे मैंने यहाँ पर जो एग्जांपल लिया है वो क्या है इसका, जैसे रिसेंटली 162 डेड आफ्टर 5.6 मैग्नीट्यूड का अर्थक्वेक जो है वो जावा आइलैंड पे स्ट्राइक हुआ है। सो बेसिकली जो आज के टाइम पे जो ये अर्थक्वेक के फिनोमिनाज हैं दैट आर इंक्रीजिंग मैसिवली, बहुत ज्यादा अमाउंट में बढ़ते जा रहे हैं। तो प्लेट टेक्टोनिक जो है ये एक्चुअली में है क्या थ्योरी? तो देखिए, प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी क्या होती है, ये एक साइंस की एक थ्योरी है जो चलती आ रही है और पहली बार इस शब्द को यूज करने वाले पर्सन है टूजो विल्सन। ये आपसे पूछा जा सकता है कोई एमसीक्यू एग्जाम में, तो अपने एमसीक्यू एग्जाम में इसको पढ़िएगा टूजो विल्सन के बारे में, जो कि यूनिवर्सिटी ऑफ टोरंटो से बिलोंग करते थे, लेकिन इसको प्रॉपरली प्लेट टेक्टोनिक्स को पहली बार मोर्गन ने पब्लिश किया था। प्लेट टेक्टोनिक्स थ्योरी क्या है? ये एक थ्योरी है जो हमारे अर्थ के सात बड़ी प्लेटें हैं, हमारे अर्थ के अंदर सात जो है वो बड़ी प्लेटें हैं। ठीक है, यहाँ पर, अ, इसमें पिक्चर नहीं है मैंने इंक्लूड करी। ठीक है, यहाँ पर जो है सात बड़ी प्लेटें, सात बड़ी प्लेटों को जो यहाँ पर जब शिफ्टिंग होता है एक जगह से दूसरी जगह पर, ठीक है, हमारा जो अर्थ है पूरा वो अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइडेड है। जैसे कि आप जानते हैं पूरा जो अर्थ है वो यहाँ पर क्रस्ट, मैंटल और कोर, और कोर, ठीक है, इन तीन पार्ट्स में डिवाइडेड होता है। और इस तरीके से ये जो क्रस्ट, मैंटल और कोर है, इसमें हमारी कुछ सेवन प्लेट्स आती हैं। कौन सी है वो सेवन प्लेट्स, उनके नाम मैं आपको यहाँ पे लिखवा रही हूँ। सेवन प्लेट्स लार्ज हैं वो, जैसे कि एंटार्क्टिका पहली है, एंटार्क्टिका की प्लेट। दूसरी है यहाँ पर लिखते जाइए नॉर्थ अमेरिका की, ठीक है। तीसरी है साउथ अमेरिका, देन है पैसिफिक, पांचवी है इंडिया ऑस्ट्रेलिया की प्लेट, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया की कंबाइंड। सिक्स्थ है मैं यहाँ लिख रही हूँ अफ्रीका, और सेवेंथ कौन सी है, यूरेशिया। तो इस तरीके की जो ये सातों प्लेट्स हैं, ये सातों प्लेट्स जो हैं वो इस तरीके से डिवाइड किया गया है। तो ये सातों प्लेट के जो डिवीजन है हमारे, अ, जो, अ, हमारा वर्ल्ड है उसमें ऐसे डिवाइड किया है। और ऐसा बोला गया है कि ये प्लेट्स है ना, ये ऑलमोस्ट हर वक्त जो है यहाँ पे घूम रही हैं। कुछ मेजर है, कुछ माइनर भी, छोटे छोटे प्लेट्स जैसे अरेबियन हो गया, Caribbean, Cocos, Juan de Fuca, Nazca, Philippines, Persian, ये छोटे छोटी और प्लेट्स भी हैं। तो ये जो प्लेट्स है ना, ये हमेशा जो है यहाँ पर कुछ ना कुछ मूव कर रही है। तो ये जो मूवमेंट है ना प्लेट्स की, उसकी वजह से क्या आते हैं, अर्थक्वेक, ठीक है। ये जो मूवमेंट्स है अर्थक्वेक की, इट क्रिएट्स दी अर्थक्वेक। भूकंप जो आते हैं वो इन मूवमेंट्स की वजह से आपको देखने को मिलते हैं। यहाँ पे आप रीड कर सकते हो, टेक्टोनिक प्लेट जो है वो एक, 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 अ, जो है लिथोस्फेयर में अर्थ के ये प्लेट्स मिलती हैं, जिसकी वजह से ये सारा मूवमेंट होती है इनसाइड दी अर्थ, और इनसाइड दी अर्थ इस मूवमेंट के होने की वजह से ये सारी चीजें कॉज होती हैं। ठीक है भाई, समझ गए बात को। बढ़ते हैं इसमें आगे। प्लेट इस तरीके से ही होती हैं, जो अर्थक्वेक और ये सब जो होती हैं, इनकी तीन तरीके की बाउंड्रीज होती हैं, डाइवर्जेंट, कन्वर्जेंट, ठीक है, और पैरेलल। तीन तरीके की बाउंड्रीज होती हैं। क्या होता है इन तीन तरीके की बाउंड्रीज में, अब हम समझते हैं ये थ्री बाउंड्रीज कौन सी होती है, इनकी मूवमेंट कैसे होती है। आपको बेसिकली क्या पढ़ना है, इनकी मूवमेंट के बारे में। तो ये जो थ्योरी आई है इसमें जो इनकी एक मूवमेंट होती है, जैसे अगर मैं बात करूं डाइवर्जेंट में, डाइवर्जेंट में क्या होता है, जब दो प्लेट्स एक दूसरे से दूर जा रही हैं, ये एक प्लेट है, ये एक प्लेट है, दोनों एक दूसरे से दूर जा रही हैं, तो ये एक यहाँ जा रही है, एक यहाँ जा रही है, इनके दूर जाने की मूवमेंट को हम कहते हैं डाइवर्जेंट बाउंड्रीज, ठीक है ना। और ये एक दूसरे से दूर जाती है जिसको हम स्प्रेडिंग भी कहते हैं, जिसकी वजह से नीचे की तरफ क्या क्रिएट हो जाता है, एक रिफ्ट हो जाता है। जब प्लेट एक दूसरे से दूर जाती है तो उसे हम कहते हैं अपसरी सीमाएं। और वही अभिसारी सीमाएं मतलब कन्वर्जेंट बाउंड्री, जब दोनों की दोनों प्लेट एक दूसरे से सबडक्ट हो जाती है, दोनों प्लेट एक दूसरे में आके मिल जाती है, इसे हम कहते हैं ना कोलाइड हो जाना, जुड़ जाना, मिक्स हो जाना, उसे कहते हैं हम कन्वर्जेंट बाउंड्री।
ठीक है। और होती है ट्रांसफॉर्म, ट्रांसफॉर्म जिसे हम कहते हैं पैरेलल, जो, जो एक यहाँ जा रही है एक यहाँ जा रही है, ऐसे करके दोनों मूव करती हैं। तो ये तीन तरीके की प्लेट्स होती हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए। प्लस साथ ही साथ ही जो, अ, प्लेट टेक्टोनिक्स है, ये सारी जो अर्थ के अंदर होती है, जब इनमें से अर्थक्वेक आता है, अर्थक्वेक क्या होता है? अर्थक्वेक एक तरीके से अर्थ का शेक हो जाना, मानते हो सब लोग? अर्थक्वेक सबने फील किया होगा कभी ना कभी। तो जो अर्थक्वेक है वो बेसिकली होता है जब अर्थ में, अर्थ किसी भी तरीके से शेक हो जाए, उसके रीजन कोई भी हो सकते हैं, ठीक है। जब अर्थ के अंदर से एकदम से कोई एक, अ, एक एनर्जी रिलीज होती है और अर्थ के पॉइंट पे जाके हिट करती है। अर्थक्वेक जो है अलग-अलग तरीके के हो सकते हैं, नेचुरली भी हो सकते हैं और एंथ्रोपोजेनिक, ठीक है, मानव जो है जनित भी हो सकते हैं। नेचुरल का मतलब क्या है, जो एकदम से वॉल्केनिक एक्टिविटी हुई हो गया, टेक्टोनिक प्लेट्स टकराई हो गया। एंथ्रोपोजेनिक का मतलब है कि जो मानव है उन्होंने यहाँ पर उसको ड्रिलिंग, ड्रिलिंग करके कभी या माइनिंग करके तब एकदम से हो गया ऐसा। सबसे ज्यादा अर्थक्वेक किस दर, इस किस तरफ आते हैं? Pacific belt, circum Pacific belt, जिसको हम पैसिफिक रिंग ऑफ फायर के नाम से भी जानते हैं, वहाँ पर आपको सबसे ज्यादा देखने को मिलेंगे, ठीक है। अब अर्थ है ये, ठीक है, ये अर्थ का क्रस्ट है, सतह है। अब यहाँ पे अर्थक्वेक जो है वो आया, ठीक है। अब ऐसा अर्थक्वेक आया जहाँ पे हिट किया वो, उसे हम क्या कहते हैं? एपिसेंटर। और ऐसा नहीं कि अर्थक्वेक यहाँ हिट किया, सबसे ज्यादा यहाँ हिट किया, लेकिन उसकी जो तरंगे हैं, जो उसकी वेव्स हैं, वो यहाँ पर भी फील की गई अलग-अलग जगह पर, ठीक है। और अर्थक्वेक की वजह से जो वेव्स आती हैं उसे हम क्या बोलते हैं? सिस्मिक वेव्स। ये भी कितने तरीके की होती हैं? पी वेव्स और एस वेव्स। और अर्थक्वेक को मापने का जो एक, अ, इंस्ट्रूमेंट होता है उसे हम कहते हैं रिक्टर स्केल, ठीक है, उसे हम क्या बोलते हैं? Richter scale. तो इस तरीके से आपको यहाँ पर ये चीज याद रखनी है कि किस किस तरीके से नाम क्या क्या है बेसिकली वो हमसे पूछे जाते हैं, ठीक है। इंटेंसिटी और ये सब। पी वेव्स, एस वेव्स वो भी आपने पढ़ी होंगी। दो तरीके की वेव्स होती हैं, एक होती है पी वेव्स और एक होती है S waves. P wave primary waves, S wave secondary waves, ठीक है। पी वेव्स वो वेव्स होती हैं जो सबसे पहले जाकर के टच करती है अर्थ के सरफेस पे, सबसे पहले जाकर के टकरा जाती है। एस वेव जो बाद में जाती है, सेकेंडरी तभी उनका नाम पड़ा है क्योंकि ये बाद में जाके टकराती है, समझ रहे हो। तो बहुत सारे तरीके के यहाँ पर हो सकते हैं।
और अगर मैं बात करूँ अर्थक्वेक का जो है, अर्थक्वेक आने की वजह से बहुत ज्यादा अमाउंट में जो है हमें इफेक्ट भी देखने को मिलते हैं, ठीक है। कैसे इफेक्ट देखने को मिलते हैं, जैसे कि ग्राउंड हिल जाता है, मूवमेंट जो है यहाँ पे खराब होती है, मड स्लाइड्स यहाँ पर होते हैं, जमीन खिसक जाती है, कई जगह पर जो है लैंडस्लाइड्स देखने को मिला है, एवलांचेस देखने को मिले हैं, अचानक से ही बाढ़ आ गई, बाँध एकदम जो हमारा बाँध बना हुआ है वो एकदम से टूट गया, तो बाँध टूट गया तो वहाँ पे बाढ़ आनी शुरू हो गई, वहाँ पे आग लग गई, ठीक है, कोई सुनामी आ गया या फिर कोई बिल्डिंग बह गई। तो ऐसी तरीके की जो चीजें हैं वो अर्थक्वेक की वजह से देखने को मिलती है। अर्थक्वेक को जो हम मेजर करते हैं वो जीरो से टेन के नंबर पे अगर हम मेजर करेंगे तो वो एक मेरकेली इंस्ट्रूमेंट होता है जिसका नाम है मरकाली के नाम पे रखा गया। अगर आप जीरो से टेन के बीच में भूकंप को चेक करते हो, आप ये चेक करते हो कि जो इसका इंटेंसिटी है वन से ट्वेल्व के बीच में बेसिकली आता है, कितनी तेजी से वो आया है, ठीक है। तो उसके लिए आप यही है कि आप उसको कैसे देख सकते हो, कैसे आप उसको पता लगाओ। तो अगर मान लीजिए ज्यादा उसने डेथ लेकर के आया है तो वो बहुत बुरा अर्थक्वेक था, बहुत हजार्डस था, बहुत ही जानलेवा था, ठीक है ना। तो ये उसी को है मरकाली इंस्ट्रूमेंट, उसी को कहा जाता है। क्या अर्थक्वेक को हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं? क्या हमें पता है कि भाई अर्थक्वेक को हम यहाँ पर प्रेडिक्ट कर सकते हैं? देखो आज के समय में भारत भी जो है वो डिफरेंट डिफरेंट जोन्स में डिवाइडेड है, पता है ना। अर्थक्वेक के जोन्स उसको हम कहते हैं, आपने पढ़ा होगा ये चीज, अर्थक्वेक के जोन्स। अर्थक्वेक जोन्स का मतलब क्या होता है कि अर्थक्वेक जो आ, आने की संभावनाएँ होती हैं वो हमने अलग अलग भागों में डिवाइड किया हुआ है, उसका एक मैप तैयार किया हुआ है कि भाई अर्थक्वेक जो है इस एरिया में सबसे ज्यादा आएगा तो हमारे लिए बहुत ज्यादा भूकंप लेके आएगा या प्रॉब्लम लेके आएगा, ठीक है। तो सिस्मिक जोन्स डिवाइडेड है। जोन जो है वो कौन कौन सी कैटेगरी के हैं? जोन सेकंड, थर्ड, फोर और फाइव, चार कैटेगरी में डिवाइडेड है। अगर तो कोई जो है जोन सेकंड में है मतलब उसकी इंटेंसिटी सिक्स है, ठीक है, वो मरकली जो स्केल है उस पे उसकी जो तीव्रता है वो छह है। अगर वो थर्ड वाले पे आता है तो उसकी तीव्रता सात है, फोर्थ वाले पे है जोन फोर में है तो वो आठ है, और अगर फाइव में है इसका मतलब कि वो नाइन से ज्यादा है, मतलब बहुत ही ज्यादा खतरनाक, ठीक है। सेकंड वाला क्या है जहाँ पे ज्यादा खतरा नहीं है, लो इंटेंसिटी है, जहाँ पे ज्यादा खतरा नहीं है। थर्ड वाले में इंटेंसिटी ज्यादा बढ़ गई, वो मॉडरेट हो गया। फोर्थ वाले में और ज्यादा हो गई, उसको हम क्या कहेंगे, सीवियर। और फिफ्थ वाले में बहुत ही बुरा हाल है, मतलब बहुत ज्यादा खतरनाक है, वेरी सीवियर, बहुत खतरनाक सिचुएशन है। तो इस तरीके से ये जो है आपकी चार कैटेगरीज में पूरे भारत को भी डिवाइड किया गया है, ठीक है। तो ये भी आप याद रखिएगा।
तो इस तरीके से हमारा पहला आर्टिकल कंप्लीट होता है। आपके एग्जाम में अर्थक्वेक और प्लेट टेक्टोनिक्स थ्योरी पे सवाल आ सकते हैं कि ये कब बनाई गई थी, इसमें क्या बातें कही गई हैं। तो इस प्रकार का कोई सवाल आप इस पे उम्मीद रख सकते हैं कि आपके इस पूरे के ऊपर इस प्रकार का कोई ना कोई सवाल आपसे पूछा जा सकता है। ठीक है भाई, बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट आर्टिकल हमारा क्या कहता है? वो कहता है नेशनल सुसाइड प्रिवेंशन स्ट्रैटेजी। अभी भारत की सबसे पहली ये स्ट्रैटेजी लॉन्च हुई है। तो आपके जीएस पेपर वन, जीएस पेपर टू, क्योंकि आज के टाइम पे सुसाइड जैसी चीजें बढ़ती जा रही हैं, तो इनको अगर हमें कंट्रोल करना है तो हमें उसके लिए क्या बनानी पड़ेगी, हमें उसके लिए एक स्ट्रैटेजी तैयार करनी पड़ेगी। और ये जो स्ट्रैटेजी है उसी पे ये सवाल आएंगे। देखो, ये आपका जीएस पेपर वन, जीएस पेपर टू दोनों के लिए है। पहला सवाल, किसने लॉन्च किया है? हेल्थ मिनिस्ट्री ने। दूसरा क्वेश्चन, भारत में पहली बार ऐसी कोई चीज लॉन्च की गई है। एक्चुअली में हमने ये क्यों लॉन्च करा है? क्योंकि जो यहाँ पर आप आ, ये बार आप समझेंगे ये हमने क्यों लॉन्च करा है, क्योंकि जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है उन्होंने अपना एक साउथ ईस्ट एशिया में सुसाइड को रोकने के लिए एक स्ट्रैटेजी बनाई है, उसी के तहत भारत ने भी इसको यहाँ पर स्टार्ट करा है। इसमें किया क्या जाएगा? इसमें हम लोगों की जो जितने भी हमारे ये ट्रॉमास होते हैं, जैसे चाइल्डहुड में हमारे पढ़ाई को लेकर के ट्रॉमास होते हैं, ठीक है, फिर जैसे जैसे हम लोग एक आ, आगे व्यवस्था में बढ़ते जाते हैं, एब्यूज, ट्रॉमा, बुली करना, इस तरीके की प्रॉब्लम्स होती हैं। अडल्ट होने पर सेक्सुअल वायलेंस, एब्यूज, फिर सोशल आइसोलेशन, ऐसी चीजें बढ़ती जाती हैं। एक टाइम पर आते आते डिप्रेशन, फाइनेंशियल प्रॉब्लम का फेस करना बढ़ जाती है। तो इससे हमें क्या जरूरत है? हमें अपनी जो मेंटल हेल्थ है उसका बहुत, मानसिक हमारी जो एक तंदुरुस्ती है उसका ध्यान रखना बहुत ज्यादा जरूरी है। और इससे क्या किया जाएगा, आने वाले अगले तीन सालों में इसके लिए पूरा एक मैकेनिज्म तैयार किया जाएगा, ठीक है। और साथ ही साथ आगे आने वाले कुछ सालों में ये जो मेंटल एक इशू है, ये जो प्रॉब्लम मेंटली हम चीजों को संभाल नहीं पाते हैं, इसको हमारे स्कूल के जो सिलेबस है उसमें भी ऐड किया जाएगा। स्कूल्स में भी इस टॉपिक को पढ़ाया जाएगा ताकि बच्चे इस चीज से अपने आप को निकालना सीखे, ठीक है। तो बेसिकली ऐसा क्यों किया गया उसके हम पहले रीजन समझते हैं। रीजन ये है क्योंकि इंडिया में सुसाइड जो है वो बहुत ज्यादा बड़ा एक इशू रहा है। वन लाख से ज्यादा लोगों की हर साल जानी जाती है सुसाइड। ये अगर हम आंकड़ों की बात करें तो ऐसा है। साथ ही साथ 2019 से 22 के बीच में ये एक आंकड़ा बढ़ा है।
ठीक है। और यही जो है ये आंकड़ा मैं कहाँ से बता रही हूँ, एक्सीडेंटल डेथ और सुसाइड की जो रिपोर्ट है, भारत में आकस्मिक मृत्यु और आत्महत्या रिपोर्ट 2021 जारी की गई थी, जिसमें उन्होंने ये चीज बताई है कि जो सुसाइड है उससे कितने लोगों की जाने गई है, जो कोविड से जाने गई है उससे भी ज्यादा है ये एक आंकड़ा, ठीक है। और सबसे ज्यादा जिन लोगों को इससे परेशानी होती है या जो सुसाइड करते हैं, जिनकी मेंटल इशू यहाँ पे होता है, वो है डेली वेज वर्कर्स, जो यहाँ पर डेली देनी दैनिक वेतन भोगी होते हैं, जो डेली अपना करके कमाते हैं, ठीक है। तो इसलिए जो है उन्होंने सुसाइड का यहाँ पर एक आंकड़ा तैयार करा, ठीक है। तो इस तरीके से याद रखिएगा। और साथ ही साथ ये भी एक देखा गया है कि जो ऐसे व्यक्ति हैं जो कि फार्मिंग सेक्टर में है, मतलब हमारे जो हमारे अन्नदाता, हमारे किसान, हमारे फार्मर्स, उनकी यहाँ पे संख्या देखने को मिली है। अनएम्प्लॉयड पर्सन को यहाँ पर उनकी जो बेरोजगार व्यक्ति हैं उनका यहाँ पर गिरावट देखने को मिली है, ठीक है। और सबसे ज्यादा जहाँ पे सुसाइड की जाती है वो कौन सी स्टेट है यहाँ पर, महाराष्ट्र। महाराष्ट्र ने सबसे ज्यादा है, उसके बाद तमिलनाडु और मध्य प्रदेश। और सबसे बड़ा रीजन क्या है, फैमिली प्रॉब्लम और बीमारी, अपने आप से परेशान होना और फैमिली प्रॉब्लम, और साथ ही साथ मैरिज रिलेटेड प्रॉब्लम भी एक कारण रही है, पर सबसे बड़ा कारण फैमिली की प्रॉब्लम वो यहाँ पे रही है, ठीक है। और अगर मैं यूटी की बात करूं, ये तो मैंने आपको स्टेट के आंकड़े बताए, अगर मैं केंद्र शासित प्रदेश की बात करूं तो केंद्र शासित प्रदेश के मामले में सबसे टॉप करने वाली है यहाँ पर दिल्ली। तो इस तरीके से नेशनल सुसाइड का जो एक है ये चीज बढ़ती गई है, लेकिन इंडिया ने इसको रिड्यूस करने के लिए भी बहुत सारे प्लान्स यहाँ पर तैयार किए हैं, इसके लिए सोचा भी है। जैसे कि क्या चीज सोची है एक, कि हम लोग क्या करेंगे, एक आपको याद होगा या आपने सुना होगा कभी, एमएचए ने 2017 में एक एक्ट पास किया जिसका नाम था मेंटल हेल्थ केयर एक्ट। ये 2017 में आया था, जो क्या करेगा, जितने भी लोग इस तरीके से मानसिक बीमारी से गुजर रही हैं उनको यहाँ पर क्या प्रोवाइड करेगा, उनको यहाँ पर ये एक तरीके से प्रोवाइड करेगा, उनको हेल्थ केयर देगा। साथ ही साथ एक किरण करके एक्सरसाइज भी आई थी, ठीक है। किरण क्या चीज है, ये कि ट्वेंटी फोर बाय सेवन आपको एक सपोर्ट प्रोवाइड किया जाएगा अगर आप किसी भी तरीके की परेशानी से गुजर रहे हैं। साथ ही साथ एक और है मनोदर्पण, जो आपको आपकी इस तरीके से कोई भी आप, चाहे आप फैमिली में हो, चाहे आप स्टूडेंट हो, चाहे आप टीचर हो, कोविड के समय जो भी इतनी बड़ी प्रॉब्लम्स आपने फेस करी है उससे निपटने के लिए भी आपको यहाँ पर एक ट्रीटमेंट प्रोवाइड किया जाएगा। तो सरकार ये चाहती है, ये जो मैंने आपको बताया, अगले आने वाले तीन सालों में चाहते हैं कि हम इसको बेटर बना सकें, और साथ ही साथ अगले आने वाले पांच सालों में डिस्ट्रिक्ट हेल्थ प्रोग्राम को हम और बेटर कर सके। तो ये बेसिकली इस पूरे प्रोग्राम की हाईलाइट है जिसमें हम ये सब चीजें करेंगे। साथ ही साथ आगे आने वाले समय में अगले 8 सालों में हम इसको अपने एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में भी जोड़ेंगे और एक, एक तैयार करेंगे, ठीक है, स-, एक तरीके से तैयार करेंगे ताकि जो लोग सुसाइड करने के तरीके सोचते हैं उनको वो तरीके भी ना मिले, उसको भी रेस्ट्रिक्ट कर देंगे कि जो लोग ये सोचते हैं कि हम सुसाइड करके हम किस किस तरीके से कर सकते हैं, तो उनको जो वो माध्यम है ना, उन माध्यमों को भी यहाँ पर खत्म करेंगे और सोसाइटी में एक सपोर्ट, सोसाइटी का सपोर्ट, सोसाइटी में एक पीस, इसको क्या डेवलप करेंगे जिसके तहत ये सारी चीजें हम बढ़ावा करेंगे। समझे सब लोग? तो ये सब आप याद रखिएगा। और ये सारा जो क्राइम है ये सब कुछ हमारे सामने एनसीआरबी है, नेशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो, ये लेकर के आती है सारे, जो कि रिपोर्ट तैयार करती है इस तरीके की सारी चीजों पर। ठीक है भाई, ये हमारा आर्टिकल ये वाला खत्म हुआ। बढ़ते हैं हमारे थर्ड आर्टिकल की तरफ। थर्ड आर्टिकल है जो कह रहा है फेडरलिज्म के ऊपर। एज यू ऑल नो, जो वर्ड है फेडरलिज्म, ये संघवाद काफी ज्यादा न्यूज में रहता है। ये अभी क्यों न्यूज में है? क्योंकि सेंटर जो है वो यूनिवर्सिटीज को कंट्रोल कर रहा है, ऐसा केरल की गवर्नमेंट ने बोला है। ठीक है, अभी रिसेंटली जो है ऐसा एक बेसिकली फेडरलिज्म के ऊपर बात आई है। तो फेडरलिज्म वैसे एक वर्ड होता क्या है? देखिए, जो वर्ड है फेडरलिज्म, इसका मतलब होता है पावर का डिवीजन होना किसके बीच में? सेंटर और स्टेट के बीच में। जो हमारी सेंटर है और जो हमारी स्टेट है, इनके बीच में हमें पता है कि हर जगह पे पावर डिवाइडेड है। और साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट ने एस आर बोम्मई केस में ये लाइन साफ-साफ बोली थी कि जो फेडरलिज्म है ये हमारे भारत का बेसिक स्ट्रक्चर है जिसको आप अलग नहीं कर सकते हो। ठीक है, हमारे इंडिया में जो डिवाइडेड है, जैसे हमारा सेवेंथ शेड्यूल है, जो हमारी सातवीं अनुसूची है, उस सातवीं अनुसूची में साफ-साफ ये बात लिखी गई है कि सारी की सारी पावर एक के हाथ में नहीं है, वो अलग प्रकार की सूचियों में विभाजित है। तो ये जो सूचियां हैं ना, ये सूचियां ही यहाँ पर हमें क्या दर्शाती हैं कि भाई अलग-अलग लेवल में गवर्नमेंट में पावर का डिस्ट्रीब्यूशन रहेगा। देखिए, अगर फेडरलिज्म के आपसे फीचर पूछता है या अगर आपके ऊपर कोई एग्जाम में कोई क्वेश्चन आता है जिसके अंदर आपसे ये पूछता है कि भाई फेडरलिज्म के ऊपर लिखे कि ये सही है, फेडरलिज्म इंडिया में कैसे एग्जिस्ट करता है, तो हम ये बताएंगे कि भारत का जो फेडरल सिस्टम है, ये फेडरलिज्म जिसमें पावर डिवाइडेड है, वो मल्टीपल लेवल्स पे सरकार है, है ना, मल्टीपल लेवल्स पे गवर्नमेंट यहाँ पे एग्जिस्ट करती है, अलग-अलग प्रकार से जो है यहाँ पर कई स्तरों पे सरकार जो है वो अपना काम करती है। ठीक है, और साथ ही साथ अगर दो भागों में विभाजित है यहाँ पर पावर, तो क्या होता है ना कि जो दोनों के बीच में जो एक होता है ना संघर्ष की भावना, वो बिल्कुल कम हो जाती है। दोनों के बीच में जो एक कॉन्फ्लिक्ट होता है, डिस्प्यूट होते हैं, वो यहाँ पर कुछ हद तक कम किए जा सकते हैं। साथ ही साथ हमारा भारत का जो संविधान है वो रिटर्न है, कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो रिटर्न है, जिससे एक क्या एक फायदा और क्या मिलता है, अगर कोई कॉन्स्टिट्यूशन रिटर्न होता है तो उसमें सारी सारी पावर्स के बारे में लिखा हुआ होता है, मतलब हर चीज ना आपके पास लिखी हुई होती है। तो उससे क्या होता है ना कि ओवरलैपिंग जिसको हम कहते हैं ना, एक एक के बाद एक पावर यहाँ पर बनने लग गई, तो ऐसा नहीं होता है। तो फेडरलिज्म जो है संघवाद की सबसे मुख्य विशेषताएं ही यही है। साथ ही साथ सबसे एक महत्वपूर्ण विशेषता क्या है कि जो इंडिपेंडेंट जुडिशरी होती है, जो हमारा न्यायालय है वो स्वतंत्र तरीके से काम करता है, और हमारे में दोहरी सरकार, डुअल गवर्नमेंट चलती है, ठीक है ना। दो तरीके की सरकार करती है, पावर का डिस्ट्रीब्यूशन होता है। और सबसे बड़ी बात यहाँ पे क्या चीज होती है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि हमारे यहाँ पर जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो क्या है, सुप्रीम है। कॉन्स्टिट्यूशन क्या होता है, सुप्रीम होता है, ठीक है। और सुप्रीम कोर्ट ने भी इसके ऊपर यही सब बातें बोली हैं कि जो फेडरलिज्म है वो इस तरीके से हमारे यहाँ बना हुआ है। अब देखिए हम लोग ये भी जानते हैं कि जो हमारे भारत का कॉन्स्टिट्यूशन है वो दो तरीके के फेडरलिज्म की बात करता है। एक है कोऑपरेटिव फेडरलिज्म और एक है कॉम्पिटिटिव फेडरलिज्म। दोनों शब्दों में अलग-अलग है, दोनों शब्द ही अपने आप में बिल्कुल अलग तरीके से परिभाषित हैं। कोऑपरेटिव मतलब कि हम कोऑपरेशन से हम लोग टॉप से डाउन की तरफ जाएंगे, कोऑपरेशन को बढ़ावा देते हुए। और यही कोऑपरेटिव फेडरलिज्म की बात भारत में कौन करता है, नीति आयोग। तो इस प्रकार से हम ये कह सकते हैं कि जो कोऑपरेटिव एक तरीके से सहकारी संघवाद जो रहेगा उसमें क्या होगा, दोनों साथ बढ़ करके इसको आगे प्रमोट करेंगे, ठीक है ना। और साथ में अगर मैं बात करूं कॉम्पिटिटिव फेडरलिज्म की, अगर मैं कॉम्पिटिटिव की बात करूं, क्योंकि देखो आपको भी पता है कि कंपटीशन हमें रखना जरूरी है। अगर हम क्या करेंगे, अगर हम दो जो है हमारे दो, दो राज्य हैं, अगर हम उन स्टेट्स के बीच में कंपटीशन कराते हैं तो वो भी हमारे लिए एक हेल्दी होगा, ठीक है, एक अच्छा होगा। क्या होगा ना कि अगर कंपटीशन होगा तो हर कोई आगे बढ़ने की होड़ करता है, हर कोई आगे एक्स्ट्रा एफर्ट्स लगाता है, ठीक है, कि भाई हम आगे टॉप टॉप पे रहें। तो नीति आयोग कॉम्पिटिटिव फेडरलिज्म भी लाती है। वो यहाँ पर ये भी कहती है कि अगर हम कंपटीशन की भावना यहाँ पर बढ़ाते हैं तो कंपटीशन बढ़ेगा, तो उससे जैसे एक उन्होंने निकाल दिया वाटर इंडेक्स, ठीक है, जिसमें टॉप कौन किया, यूपी किया, ठीक है। ऐसे बाकी और स्टेट्स होंगी, उनको भी यहाँ पर कंपटीशन की भावना आएगी, वो भी आगे बढ़ने की कोशिश करेंगी, ठीक है। वाइब्रेंट गुजरात के नाम से, रिसर्जेंट राजस्थान के नाम से, ऐसे ही उन्होंने कॉम्पोजिट इंडेक्स निकाला, एनर्जी के ऊपर इंडेक्स निकाला। तो उसमें क्या है कि उन्होंने स्टेट को रैंकिंग दी, तो उससे क्या होगा, कंपटीशन की भावना बढ़ेगी, जिसके तहत हम ये कह सकते हैं कि जो स्टेट्स हैं वो आपस में यहाँ पर हेल्दीनेस तरीके से आगे बढ़ सकती है। साथ ही साथ तीसरा होता है यहाँ पर फिस्कल फेडरलिज्म, जहाँ पर हम लोग जो फाइनेंस कमीशन है इन सबको हम कोशिश करते हैं, जैसे फाइनेंस कमीशन है जो हमारी आर्टिकल 280 में लिखी हुई है, जिसका काम होता है हमारे यहाँ पर सारे जो टैक्सेस हैं उनको यहाँ पर विभाजित करना। तो ये जो है फेडरलिज्म में ये भी इन्हीं का काम होता है, फिस्कल राजकोषीय संघवाद। तो ये हमारा जो संघवाद है, अगर क्वेश्चन आता है तो उसके ऊपर आप ये लिखेंगे। लेकिन आज के समय में पता है क्या हो रहा है, जो ये संघवाद है उसमें ना आजकल ये जो ये हमारी तीन लिस्ट है जो हमारी सेवन शेड्यूल में लिखी हुई है लिस्ट है, इनमें बहुत ज्यादा डिस्प्यूट बढ़ता जा रहा है। क्या मतलब डिस्प्यूट का? यूनियन, स्टेट और कंकरेंट में। कुछ टॉपिक्स यूनियन में लिखे हैं, कुछ स्टेट में लिखे हैं, कुछ कंकरेंट में लिखे हैं। तो ये जो टॉपिक्स यहाँ पे लिखे हुए हैं ना, इनके बीच में विवाद बढ़ता जा रहा है। कईयों को यहाँ पे बोला जा रहा है कि भाई स्टेट से शिफ्ट करके कंकरेंट में डालो, या किसमें किसके पास ज्यादा पावर है। और साथ ही साथ दिल्ली और जम्मू कश्मीर हो गया, फार्म हो गया, फार्म बिल्स यहाँ पर क्योंकि एग्रीकल्चर एग्रीकल्चर स्टेट लिस्ट का पार्ट है, लेकिन वो पास कर दिए गए। तो इस तरीके की जो है ना सेंट्रल के पास पावर ज्यादा बढ़ रही है, सेंट्रलिज्म जो है ना वो यहाँ पर बढ़ता जा रहा है, ठीक है ना। तो ये जो चीजें है ना, ये सेंट्रल का बिहेवियर यहाँ पर ऐसा बढ़ने जाना, और सेंट्रल थोड़ा सा जो है वो यूनियन में भी स्टेट में भी कंकरेंट तीनों में ही अपने आप की भागीदारी बढ़ाता जा रहा है। तो ऐसे इन चीजों में जो है सेंट्रलिज्म बढ़ने की वजह से जो है एक ये डिस्प्यूट आ रहा है। साथ ही साथ साथ ही साथ जो है रीजनल है वो भी डिमांड्स बढ़ती जा रही है। क्यों? जैसे नागालैंड, नागालैंड यहाँ पे अपने आप को जो है बोल रहा है अ, अ, जो है कि हमें नागा पीपल को यहाँ पर सेपरेट कर देना चाहिए। तो इस तरीके की डिमांड्स नागालैंड से बढ़ रही है। तो रीजन वाइज जो है वो डिमांड्स यहाँ पर इस तरीके से बढ़ती जा रही है, ठीक है भाई। साथ ही साथ जो हमारे इस तरीके के फॉरेन पॉलिसी के बीच में, जैसे अगर मैं इंडिया और बांग्लादेश के बीच में बात करूँ, तीस्ता रिवर का डिस्प्यूट है, ठीक है, तीस्ता रिवर पे डिमांड आ रही है, ऐसी और बहुत सारी डिमांड्स और भी जगह से आ रही है, ठीक है। फरक्का बैरेज के ऊपर इशू है, और ठीक है, इस तरीके की प्रॉब्लम्स जो हम देख रहे हैं आज के समय में, काफी चीजें यहाँ पर प्रॉब्लम्स वाली जो है वो यहाँ पर आ रही है। तो ये जो प्रॉब्लमेटिक वाली चीजें हैं ये भी हमारा एक इशू की तरह क्रिएट हो रहा है। साथ ही साथ जो है आईएएस ऑफिसर्स का लिए यहाँ पर डिस्प्यूट हो रहा था, ठीक है। ऊपर से जो है ये बोला जा रहा है कि भाई जो गवर्नर है उसको भी एक डिबेट यहाँ पे बना दिया कि भाई गवर्नर जो है क्या वो यहाँ पर इम्पोज करेगा प्रेसिडेंट रूल को, अपने बिल को रिजर्व क्यों करके रख सकता है, और वो चांसलर होता है। ये आपने पढ़ी है ना पावर्स ऑफ गवर्नर में। तो गवर्नर की जो ये पावर्स है ना, इसके ऊपर भी बात हो रही है कि गवर्नर्स को ये पावर यहाँ पे क्यों दी गई है, ठीक है। और साथ ही साथ आज के समय में नीति आयोग के आने की वजह से काफी सारे चेंजेस आने शुरू हो गए, तो वो चेंजेस भी हमें यहाँ देखने को मिल रहे हैं। तो इस प्रकार के जितने भी आप चेंजेस देखते हो, जितने भी आप समस्याएं यहाँ पर देख रहे हो, ये सारी समस्याएं जो हैं वो फेडरलिज्म से जुड़ी हुई है। तो यही समस्याओं को जोड़ने के लिए यहाँ पर जो है सरकार ने बहुत सारी चीजें करी हैं, जैसे कि ये एक कॉन्सेप्ट लेके आए थे कॉम्पिटिटिव एंड कोऑपरेटिव फेडरलिज्म का, जो आपको मैंने बताया अभी, कॉम्पिटिटिव और कोऑपरेटिव फेडरलिज्म को बढ़ाएंगे। साथ ही साथ फाइनेंशियल जो है वो एक क्या करेंगे ना कि जो फाइनेंस कमीशन है वो और बेहतर तरीके से काम करे, उसके लिए फाइनेंशियल डिस्ट्रीब्यूशन को और बढ़िया करेंगे। कोविड नाइनटीन के जो अभी यहाँ पर पूरा मैनेजमेंट है उसको और बेटर करेंगे। साथ ही साथ नीति आयोग और जीएसटी काउंसिल को यहाँ पर और बेहतर बनाएंगे। साथ ही साथ जो सेवन स्केड्यूल है, सेवन स्केड्यूल में जो अभी रिफॉर्म्स की जरूरत है, वो जरूरत है बिल्कुल। मुझे भी ऐसा फील होता है कि वहां पर जो है अभी डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर्स वहां पे कुछ गलत तरीके से की गई है, वो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर्स को दोबारा देखने की जरूरत है, ठीक है। साथ ही साथ ये जो है नीति आयोग और इंटरस्टेट काउंसिल जो कि बिल्कुल मीटिंग नहीं करती है, बहुत कम मीटिंग करती है, आर्टिकल 263 में लिखी हुई है, इसको भी और ज्यादा यहाँ पे मिलने की जरूरत है। साथ ही साथ जो सरकारी और पंची कमीशन ने अपनी यहाँ पर रिकमेंडेशंस दी थी जो गवर्नर को लेकर के, वो रिकमेंडेशन यहाँ पर लागू करने की जरूरत है, ठीक है। ये नहीं करना है कि वन साइज फिट्स ऑल, ऐसा नहीं कि एक ही अवधारणा सब पर लागू होगी। वन साइज फिट्स ऑल की अवधारणा को यहाँ पर हटाते हुए जो हमारा फेडरलिज्म एक्चुअली में जो फ्लेक्सिबल है, उस फ्लेक्सिबिलिटी को, उस लचीलेपन को हमें लागू भी करने की जरूरत है। ये है ना, आप समझ रहे हैं इस चीज को, यही होता है फेडरलिज्म, पावर का डिविजन। ये हुआ हमारा ये वाला आर्टिकल कंप्लीट। बढ़ते हैं हमारे कोप 27, क्योंकि कोप 27 बहुत ज्यादा न्यूज में है। आपको इसके बारे में मैं पूरा समझा दूं यहाँ पर कोप 27 क्या था, उसमें क्या क्या हुआ, एक साथ हम पूरा यहाँ पर समझ लेते हैं, क्योंकि अभी इसको जो है वो कंक्लूड कर दिया गया, खत्म कर दिया गया है। तो हमें कोप 27 की जो पूरी पॉलिसीज हैं उसमें उन्होंने किस बारे में बात करी, क्या क्या चीजें करी, हर चीज एक साथ हम यहाँ पर समझ लेते हैं। तो कोप 27 ने यहाँ पर अभी जो कि शर्म अल शेख में हुआ था, यहाँ पर इस जगह पे जो ये कंडक्ट किया गया था, इसमें इन्होंने किसके बारे में बात करी है और कौन-कौन से पॉइंट्स को उन्होंने फोकस पे रखा है, मतलब इसको जो फाइनल कंक्लूड किया है वो कैसे किया है। अभी रिसेंटली ही इसको किया गया है ना, 6 नवंबर से 20 नवंबर तक जो है कोप 27 हुआ था, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, जिसमें जो है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज में हम लोगों ने डिसाइड किया था कि अब हम बेटर तरीके से क्या कर सकते हैं, ठीक है, अब क्लाइमेट के लिए। तो यहाँ पर जो है सीओपी यहाँ पर सबसे बड़ी बॉडी होती है जिसमें सब लोग आते हैं, हर साल मिलती है ये, ठीक है। अब इसमें क्या बात की गई थी, एक है यहाँ पर फंड जिसका नाम है लॉस एंड डैमेज फंड। ये मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ मेरे प्रीवियस लेक्चर में, कल के लेक्चर में आपको मैंने लॉस एंड डेवलपमेंट फंड के बारे में ऑलरेडी समझाया है कि ये लॉस एंड डेवलपमेंट फंड क्या है और किसके बारे में बात करता है, कि जिस भी कंट्री में बहुत ही बुरी वेदर कंडीशन की वजह से प्रॉब्लम क्रिएट हुई है उसके लिए एक फंड बनाया जाएगा। ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। साथ ही साथ इन्होंने Santiago network for loss and damage बनाया ताकि ये सब क्या कर सके, जो भी डेवलपिंग कंट्रीज है वो ऐसे जहाँ पर लॉस एंड डैमेज की सिचुएशन आई है उनको टेक्निकल असिस्टेंस प्रोवाइड कर सके, ठीक है। फिर उसके बाद शर्म अल शेख ने यहाँ पर जो है वल्नरेबल, वल्नरेबल कम्युनिटीज उनको यहाँ पर 2030 तक उनके लिए बेटर सॉल्यूशन निकालने की कोशिश करी है। यहाँ पर इन्होंने 30 पॉइंट्स यहाँ पे लेके आए हैं और ये बताया कि उनको हम किस तरीके से जो सबसे ज्यादा प्रॉब्लम यहाँ पर, अ, फेस करी है जिन कंट्रीज ने, उनको हम कैसे ठीक कर सकते हैं, ठीक है। साथ ही साथ हम लोगों ने यहाँ पर जो है 5 ईयर का वर्क प्रोग्राम लेके आए हैं ताकि डेवलपिंग कंट्रीज एक टेक्निकल सॉल्यूशन इसके लिए लॉन्च करें, ठीक है ना। साथ ही साथ इसके अंदर जी सेवन का एक प्लान है जिसमें आप रीड कर सकते हैं, इन सब पॉइंट्स पे रखा जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके के पॉइंट्स हैं जो इन्होंने यहाँ पर सोचे हैं जो इसको इम्प्लीमेंट किए जाएँगे, समझ गए। तो इसमें ज्यादा कुछ नहीं है पढ़ने के लिए, बस यही कुछ इंपॉर्टेंट है जो आपको पता होने चाहिए जो अभी यहाँ पर किया गया है। नेक्स्ट, अभी रिसेंटली ही वेस्ट टू एनर्जी प्लांट यहाँ पे न्यूज में रहा है। वेस्ट टू एनर्जी प्लांट जो है, अ, ये बोला है कि waste to energy are solutions to landfills, ठीक है। जो भी हमारे यहाँ पर लैंडफिल्स होते हैं, ठीक है, लैंडफिल्स का जितना भी एरिया होता है वो अगर हम चाहें तो हम उससे क्या कर सकते हैं, ग्रीन सॉल्यूशन निकाल सकते हैं, ठीक है। जितने भी हमारे अर्बन एरियाज हैं, हमारे शहरी इलाके जितने भी हैं, अर्बन एरियाज हैं, आपको पता है कि जितना भी वेस्ट होता है, जितना भी, अ, अपशिष्ट होते हैं, वो कहाँ जाते हैं, या तो लैंड में चले जाएँगे या वाटर में चले जाएँगे। अगर लैंड में वाटर में गए तो वाटर पॉल्यूशन करेंगे, जैसे कि यमुना को पॉल्यूट कर दिया है, ठीक है, ऐसे पॉल्यूशन क्रिएट करेंगे। और अगर पॉल्यूशन क्रिएट नहीं होगा तो वो क्या चले जाएँगे, वो कहाँ पहुँच जाएँगे, वो लैंड में जाएँगे, और जिसकी वजह से लैंड में प्रॉब्लम होगी, ठीक है ना। तो अगर हम ऐसी कोई टेक्नोलॉजी यहाँ पर ले आए, ठीक है, जो कि दिल्ली गवर्नमेंट कह रही है, यहाँ पे आपके लीडर ने बोला है, दिल्ली की गवर्नमेंट को यहाँ पर ये बोला है कि हम लोग जो है इस तरीके की चीज को यहाँ पर करेंगे। अभी रिसेंटली गाजीपुर का जो लैंडफिल का एरिया है वहां पर हमारे जो दिल्ली के डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर है मनीष सिसोदिया, उन्होंने बोला है कि हमारे जो चीफ मिनिस्टर है अरविंद केजरीवाल, उनके पास यहाँ पे पूरा सॉल्यूशन है कि जो लैंडफिल्स हो जाते हैं इनको हम कैसे रोक सकते हैं, इसका पूरा सॉल्यूशन है। ठीक है, क्योंकि अभी पता है क्या सिचुएशन है कि जो कूड़ा है, गार्बेज है, वो ज्यादा यहाँ पर लैंडफिल में जाता है। तो हम इसको क्या कर सकते हैं, या तो हम ऐसा करें कि पहले ही लैंड एरिया में जाने से पहले ही उसको हम रोक लें, या तो हम ऐसे प्लांट्स लगा दें जिसका नाम है वेस्ट टू एनर्जी प्लांट, जिसमें आप उस वेस्ट से कोई एनर्जी क्रिएट कर सको और उसको फिर आप किसमें यूज करो, बायो माइनिंग में, खनन के अंदर उसका इस्तेमाल किया जा सके। तो ये इन्होंने यहाँ पर तरीके बताए हैं। ठीक है, तो ये एक इन्होंने यहाँ पर बोला है कि काफी अलग-अलग कंट्रीज में ये चीजें हैं, इसका ब्लूप्रिंट अभी दिल्ली सरकार तैयार कर रही है। ठीक है, तो इसी के लिए वही मेन बात थी कि अब यहाँ पर इसको हम कैसे करेंगे, इसका पूरा जो प्रोसेस है वेस्ट टू एनर्जी का, ये वेस्ट टू एनर्जी प्लांट होगा कैसे। इसमें बेसिकली क्या होगा, क्लीन एनर्जी बोली जाती है इसको, ये क्लीन एनर्जी है। ठीक है, वेस्ट को लैंडफिल्स तक ना पहुँचने के लिए जो है वो, अगर हम उसको वेस्ट को भी हम सही तरीके से इस्तेमाल करें तो उससे भी बहुत अमाउंट की एनर्जी निकाली जा सकती है। ठीक है, तो यही एक इसकी टेक्नोलॉजी है जिसमें हम क्या करेंगे, जो वेस्ट है उसको ऐसा यूज करेंगे कि उसमें से ग्रीन हाउस गैसेस जो है पहले ही वहाँ से हम साइड, साइड करना उसको शुरू कर देंगे। ठीक है, यहाँ पर क्या होगा, जो वेस्ट होगा ना इसको हम जलाएँगे, स्टीम निकलेगी, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी, उससे जो, अ, एशेस निकलेंगे उसको भी और इस्तेमाल वहाँ पर अलग-अलग फॉर्म में किया जाएगा। ठीक है, ये सस्टेनेबल तरीके से रहेगा, पूरा ही सतत जो है पोषणीय विकास उसके महत्व से ही यहाँ पर रहेगा। लेकिन वही है, इसके अंदर जो भी, आ, आप, आ, कार्बन कंटेंट होगा वो बर्न होगा तो बस कार्बन डाइऑक्साइड जाएगा, और कार्बन डाइऑक्साइड हमारी जो, आ, ग्रीन हाउस गैस है उसमें सबसे बड़ा आपको पता है योगदान देती है। ठीक है, तो इस तरीके से ये भी प्रॉब्लम होती है। और अगर हम इसको आगे लेकर के आते हैं तो हमें इसमें इन्वेस्टमेंट करने की जरूरत है, रिडक्शन, रीयूज, रिसाइकल जैसी चीजों को लाने की जरूरत है। और साथ ही साथ हमें इससे अगर ऐसा होता है तो ये जो है एक बेहतर ऑप्शन के रूप में निकल के आ सकता है। समझे सब लोग इस चीज को? तो ये था आज का पूरा ये वाला लेक्चर जिसमें आप इस फर्स्ट क्वेश्चन को पहले तो सॉल्व करेंगे। बीआईएस के ऊपर मैंने ये क्वेश्चन दिया है। बीआईएस क्या चीज होती है? बीआईएस का मतलब है business, uh, bureau of Indian standard. ठीक है, पढ़ेंगे इसको। ये ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड किस चीज के लिए काम करती है, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड का बेसिक इंपॉर्टेंट वर्क क्या है, ये किस पर्पस से काम करती है।
पढ़ेंगे फर्स्ट स्टेटमेंट को। ठीक है भाई, तीनों ही स्टेटमेंट करेक्ट लिखी हुई है। फर्स्ट नेशनल बॉडी है, बिल्कुल। ये किसके अंडर काम करती है? पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन मिनिस्ट्री के अंडर काम करती है। ठीक है, बीआईएस बेसिकली है क्या? बीआईएस जो है ये ये बताती है कि कोई भी एक इंडियन स्टैंडर्ड है, स्टैंडर्ड को यहाँ पर तय करती है। ठीक है, हर चीज के स्टैंडर्ड तय करती है यहाँ पर, चाहे आप वो कोई भी मार्किंग हो, क्वालिटी बताना हो, गुड्स को सर्टिफिकेशन देना हो, यहाँ पर गुणवत्ता का प्रमाण देना हो, कोई भी कोई मेडिकल डिवाइस है, स्मार्ट सिटी है, किसी भी चीज के लिए एक स्टैंडर्ड प्रोवाइड करती है। इवन जो हमारे प्रीशियस मेटल्स होते हैं, जो हमारे कीमती मेटल्स होते हैं जैसे कि हीरे जवाहरात, उन सब के लिए भी करती है। तो इसका आंसर है सी। तीनों ही सॉरी चारों ही स्टेटमेंट इसमें करेक्ट है। नेक्स्ट, गांधी मंडेला अवार्ड। अब आपने समझ गए होंगे गांधी मंडेला, समझ तो गए होंगे उसके ऊपर, हमारे यहाँ के गांधी जी की बात हो रही है और मंडेला जो नेल्सन मंडेला है उनकी बात हो रही है। तो गांधी मंडेला अवार्ड जो है ये भी रिसेंटली ही दिया गया है। किसको दिया गया है? ये दिया गया है इस बार का अवार्ड दलाई लामा को। ये Current Affairs से पूछा है मैंने। तो जो फोर्टीन्थ दलाई लामा है उनको धर्मशाला मैकलॉडगंज में ये अवार्ड दिया गया है। किसने दिया है? ये अवार्ड दिया है हिमाचल प्रदेश के गवर्नर ने। ठीक है, तो फर्स्ट स्टेटमेंट बिल्कुल सही लिखी है। ये अवार्ड जो है ये एक अवार्ड गांधी मंडेला फाउंडेशन द्वारा दिया जाता है, ये भी बिल्कुल ठीक है। ठीक है ना, तो वो आप समझ गए हो क्यों दिया गया है। ठीक है ना, और वन फिफ्टियथ बर्थ एनिवर्सरी थी गांधी जी की, इसलिए दिया गया है, बिल्कुल सही, तीनों ही स्टेटमेंट करेक्ट है। ठीक है ना, और ये जो दलाई लामा है ना, इनको ऑलरेडी 1989 का नोबेल प्राइज भी मिल चुका है, किसमें? फिलोसफी ऑफ पीस के अंदर। ठीक है, लेकिन ये जो गांधी मंडेला अवार्ड है ये किस लिए दिया जाता है? ये उन लोगों को दिया जाता है जिन्होंने पीस में, सोशल वेलफेयर, सोसाइटी के वेलफेयर के लिए, कल्चर के लिए कुछ बेहतर काम यहाँ पर हमारे लिए, सोसाइटी के लिए किए हों, तो उनको ये अवार्ड जो है वो दिया जाता है। समझ गए हैं सब लोग? इस पूरे को हम क्या कहते हैं? गांधी मंडेला अवार्ड। तो ये होता है हमारा लेक्चर ओवर। आई होप सब लोगों को यहाँ तक समझ में आ गई होंगी चीजें। ठीक है भाई, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में with another current affairs. Thank you.